हेलो स्टूडेंज बच्चो आज हम आपको ईबीएस का पोस्ट मिट टर्म का डिविजन कराने जा रहे हैं इसको बहुत अच्छे से देखेंगे और बहुत ध्यान से समझेंगे यह है आपके पैट एन फार्म अनिमल सबसे पहले है आपका कुश्चन पैट एन फार्म अनिमल तो पैट एनिमल्स क्या होते हैं पैट एनिमल्स होते हैं आपके जिने आप घर में पालते हैं कुन-कुन से एनिमल्स पालते हैं घर में और फार्म अनिमल हो गए आपके जो आपके जो फार्म यानि जो बहुत सारे एक साथ बहुत सारे पालते हैं यानि आप जैसे आप पालते हैं सीप है सीप भी एकटी बहुत सारी पाली जाती यानि बेड़ अपकी तो ऐसे ही आपके पैटर्ण फार्म निमर लोते हैं जैसे हैं सीप गोट होर्स भी पालते हैं बहुत लोग बहुत सारे ओके स्टुडेंट तो ध्यान से पढ़ेंगे इसको और लर्ण करेंगे सी ओ डब्लू काउ सी एटी कैट एची एन हैन बी ओ जी डोग हो आरसी होस ओ एक्स ओग्स जी ओ ओ एटी गोट ओके स्टुडेंट अच्छे से इसको तियार करेंगे नेक्स्ट है आपका नेक्स्ट चैप्टर लेशन थर्टीन उसकी आपको मैचिंग करनी है काउ से में क्या मिलता है हमें काउ से मिलता है मिल्क सीप से क्या मिलता है सीप से मिलता है में वूल हैं से क्या मिलता है हैं क्या देती है एग और honey bee honey bee से क्या मिलता है honey यानि सहथ मिलता है हमें आप तो इस कोच्छ से तयार करेंगे सभी बच्चे फिर आपका insect name insect होता है आपके छोटे छोटे चो कीट पतंगे होते हैं ना कीडे मंकोडे बोलते हैं जिनको जैसे ant ant l a d y b u g lady bug f l y b e double t l e battle b u t t e r f l y butter fly m o s q u i t o mosquito मच्चर कारते हैं ना सब बच्चों को सप्रेशान होते हैं ना वही mosquito होता है ओके next है आपका plants around us हमारे आसपास जो plants होते हैं उनके बारे में हमने आपको class में पढ़ाए भी था और आपको garden में भी हमने आपको घुमा के लाए थे ना पत्तों को दिखाया था लग लग पत्तों के पारे में बताया था लग लग पोदू के पारे में बताया था देखो ये है आपका mango tree ऐसे ही होता है ना mango tree थोड़ा सा सीधे पत्ते नहीं होते हैं इसके ऐसे सब्सक्राइब alike दाइयों में जूजता है जाएयों पेड तेल भुत गुनकारी होता है पत्ते जला कर दुआं करके मच्छल भी भागते हैं अ्युमील बहुत जाते हैं यह बहुत गुनकारी पेड है बनाना आप लोग खाते हो तो वो भी तो बनाना पेड़ पे लगता है, मैंगो भी सब बच्चों को पसंद होता है, फिर आपका कोकोनेट ट्री, तो कोकोनेट ट्री का भी बहुत यूज है, आपका ड्राइ फ्रूट भी है वो, आप उसमें लड्डू बर्फी में भी डालते हैं, आप उसकी मिठाई ब आप सपत्तों की पैसान करेंगे और इनको सही मैच करेंगे, यह आपका मैचिंग में आएगा, ओके, दावेट भी ट्रेवल, हमें वो रास्त, जिससे हम ट्रेवल करते हैं, हम जब एक से जैसे दूसरी जगे जाते हैं, तो पैदल तो नहीं जा सकते हैं, अगर हमें बहुत पैंजियो तांगा, बी ओ एटी बोट, टी आर ए आइन ट्रेन, एस एचाइपी सीप, तो यह आपके जनरल जो आपके वाइकल्स होते हैं, उनके नाम हैं, तो इसे बहुत अच्छी से याद करेंगे, यह आपके ट्रांसपोर्ट के बहुत, ट्रांसपोर्ट के बिना तो अ इसके लावा बाइक, स्कूटर के लावा कार भी बहुत बच्चों के भी घर में हैं, और सबसे अच्छा है कि आप लोग पैदल घुमो या वैसे चलो, लेकिन अगर आप दूर जाते हो, तो दूर जाने के लिए तो आप पैदल नहीं चल सकते, इसलिए मैं आपको वाइकल के देता है, खुल लाता है दूद, मिल्क मैन, फू कट दा हेर, बार बर, बार कुन करता है, बार बर, हाव में डेज इन अवीक, एक अपते में कितने दिन होते हैं, सेवन, विच डे इज दा होलिडे, होलिडे कौन से दिन होता है, संडे, विची जवर, नेशनल फ्रूट, हमारा राष्ट यह फल कुन सा है, मैंगो, ओके, मैंगो का बाता है, गर्मियों में न, अभी गर्मी गई थी, सबने बहुत इंज आए क्या न, मैंगो खाए, ओके, नेशनल आपका डेज निम, तो डेज निम आपका फिलप में आएगा, तो इस अच्छ से लर्ण करेंगे, और फिर आप फिल जो वर्ण छुटा होगा, वो आप फिल करेंगे, जैसे, याद करेंगे, और इसकी स्पैलिंग भी सभी वच्चों को याद होनी चाहिए, फिर आपका कलर्स नेम, पहले आपको हिंदी में कलर नेम कराए थे न, लाल, हरा, नीला, पीला, अब आपको इंग्लिश में लर्ण करने है, ओके, ये क्या है, आर, इड, रेड, रेड, ये लिखावा है, ये सब जो लिखावा है कैसे, पैंसे लिखावा है, ब्लू, पी, आई, एन, के, पिंक, पिंक कैसा है, ये देखो, लाइन इसकी आ रही है न, जो उपर नीचे लाइन है, वो कैसी है, पिंक, फिर आपका, बी, एल, ए, सी के, ब्लैक, ब्लैक कैसा होता है, जैसे आपके hair है, आपकी eyes है, या फिर आपके school shoes है, आप black shoes पहनते हैं ना, ओके, फिर है G-R-E-E-N, green, green कैसे होता है, green होता है, leaves का color, यानि जो leaves होती है, आपकी पत्ते होते हैं, full powder के, उनका पत्तो का रंग होता है, green, फिर है W-H-I-T-E, white, white क्या हो गया, या आपकी copy का जो person है, plane वाला, ये कैसा है, white, ओके, फिर है Y-E-L-L-O-W, yellow, yellow कैसे होता है, sun बनाते हो जैसे drawing में sun बनाते हैं, या फिर आपको दिखता है, तो वो कैसे होता है, yellow, ओके, ऐसे आपको color की पहचान भी रखनी है, और आपको इसनकी spelling भी याद करनी है, तो सभी बच्चे exam के पूरे paper अच्छे से देंगे, ओके student, bye and have a nice day, thank you for watching the video.